कांग्रेस सरकार के चार साल पूरे होने के उपलक्ष्य में कांग्रेस की ओर से दो दिवसीय चिंतन शिविर का आयोजन किया जा रहा है। आज से इसकी शुरुआत होगी। ओटीएस सभागार में यह चिंतन शिविर रखा गया है, जिसमें अलग अलग ग्रुप बना दिए गए हैं। विभाग के अधिकारी और मंत्री मौजूद रहेंगे। मुख्यमंत्री ashok gehlot भी इसमें मौजूद रहेंगे। विभाग के चार साल में कितना विभागों में काम हुआ है, उसका प्रेजेंटेशन मुख्यमंत्री के सामने रखा जाएगा। साथ ही साथ चुनावी घोषणा पत्र के बिंदुओं पर भी चर्चा की जाएगी कि कौन से विभाग ने बेहतरीन काम किया है। हालांकि शिक्षा विभाग हो, चाहे स्वास्थ्य विभाग हो, चाहे ग्रामीण क्षेत्र के विकास के कार्य, उन सभी को लेकर प्रेजेंटेशन रखा जाएगा। बेहतरीन काम करने वाले जो विभाग है उसको चिन्हित किया जाएगा। हालांकि सरकार की मंशा है कि जो चुनावी साल है, चुनाव में समय कम बचा है, ऐसे में सरकार की कौन-कौन सी योजनाओं का असर जो है धरातल पर हो रहा है, किन किन योजनाओं का फायदे जनता को मिल रहे हैं, इसको लेकर ये जो है चिंतन शिविर किया जा रहा है। दो दिन तक ये जो है दो चरणों में chintan shivir चलेगा। हालांकि इसकी तैयारियां पूर्व से ही जो मंत्री हैं और विधायक हैं, इसके साथ साथ ही जो प्रशासनिक अधिकारी वो तैयारी करने में लगे थे। रविवार को एक मॉक ड्रिल हुआ था ओटीएस सभागार में तैयारियों को लेकर। आज कह सकते हैं जिसकी शुरुआत होने जा रही है। मुख्यमंत्री ashok gehlot इस चिंतन शिविर में मौजूद रहेंगे। तमाम विभाग के अधिकारी इसमें मौजूद रहेंगे। सरकार की मंशा है कि चुनावी साल है, ऐसे में कौन कौन सी योजनाओं का धरातल पर असर हो रहा है, जनता को कितना फायदा मिल रहा है, क्योंकि कोरोना काल में देखने को मिला था चिकित्सा व्यवस्था पूरी तरह से गड़बड़ा गई थी। लगातार केंद्र सरकार से भी मदद मांगी जा रही थी, लेकिन मदद मिल नहीं रही थी। उसके बाद मुख्यमंत्री अपने स्तर पर लगातार प्रयास किए और सफल भी हुए। अब अस्पतालों में उचित व्यवस्था कर दी गई है। इसके साथ साथ ही अहम विभाग शिक्षा विभाग भी माना जाता है। शिक्षा विभाग में नए नवाचार करने को लेकर लगातार मुख्यमंत्री दिशा निर्देश देने में लगे थे। महात्मा गांधी स्कूलों को बढ़ावा देने की कवायद भी की जा रही थी, नई नई भर्तियां भी लिखा ली जा रही थी। इन पर भी चर्चा की जाएगी, क्योंकि मुख्यमंत्री चाह रहे थे कि जो आगामी बजट आएगा वो युवाओं वाला बजट आएगा। ऐसे में युवाओं को सरकार की योजनाओं का कितना फायदा मिल रहा है, इन दो दिन में उस पर भी मंथन किया जाएगा। इसके साथ साथ ही ये भी कह सकते हैं आगामी चुनाव की रणनीति बनाई जाएगी, क्योंकि सरकार की तरफ से एक के बाद एक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। लगातार जिलों में सभाएं की जा रही है, जनता के बीच जाया जा रहा है। साथ ही साथ प्रशासनिक अधिकारियों को भी जनता के बीच में भेज रहे हैं और रिपोर्ट कार्ड तैयार कर रहे हैं ताकि ये पता लगा सकें कि सरकार ने जो घोषणा पत्र में वादे किए थे वो कितने फीसदी पूरे हुए हैं। हालांकि कांग्रेस सरकार पूरी तरह से तैयार हो गई है। मुख्यमंत्री की ओर से ताबड़तोड़ बैठक रखी जा रही है। इसके साथ साथ ही प्रशासनिक अधिकारियों को भी फील्ड में उतारा जा रहा है। हालांकि चुनाव में समय कम बचा है। हर एक जो मंत्री हैं, विधायक हैं, उनको जो है विभाग की जिम्मेदारियां दी गई है। आज जिस तरह प्रेजेंटेशन की शुरुआत होगी, निश्चित तौर पर हर विभाग के मंत्री चाहेंगे कि कहीं ना कहीं जो अहम बिंदु हैं उन पर चर्चा हो सके और बेहतर काम हो सके। इसको लेकर मुख्यमंत्री के सामने हर विभाग के अधिकारी हो चाहे मंत्री हो, अपना बेहतर प्रेजेंटेशन देने की कोशिश करेंगे। Basant Pandey, TV9 Jaipur.